को लेकर के जो एक नैरेटिव बनाया जा रहा है, वो साफ लग रहा है कि सरकार जो है उनको कहीं न कहीं पीछे धकेल रही है। जी।
देखिए, इसमें कोई नई बात नहीं है। ये अब तो 9 साल हो गए हैं और साल दर साल ये कोशिश हो रही है कि किसी तरह से नेहरू की भूमिका को कम करके आंका जाए। आज सुबह सुबह हमारे एक साथी हैं विनोद शर्मा जी, जो हिंदुस्तान टाइम्स के पॉलिटिकल एडिटर भी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनका एक ट्वीट मुझे पढ़ने को मिला और वो बहुत अच्छा ट्वीट था, उसी को मैं जिक्र करूंगा। उन्होंने कहा कि आज़ादी की लड़ाई जो है ये कोई नौटंकी नहीं थी कि आप इसके पात्र बदलते रहें, इसके जो पात्र हैं वो तो वैसे ही रहेंगे, इसको आप कैसे बदल सकते हैं। लेकिन कोशिश हो रही है, तरह तरह से कोशिश हो रही है। एक दिलचस्प चीज ये थी, एक कोलाज बनाया गया, कोलाज में बहुत सारे नेता हैं, उनकी तस्वीरें लगी हुई हैं और नेहरू उससे गायब है। और इस पर कई लोगों ने, कांग्रेस ने तो ऑब्जेक्शन किया ही, लेकिन मुझे अच्छा लगा कि इस पर ममता बनर्जी ने भी ऑब्जेक्शन किया। तो ये एक अच्छी चीज थी, इस तरह की वो होनी चाहिए। और इसी के साथ 14 तारीख को, जिसके लिए प्रधानमंत्री ने घोषणा की थी, पिछली बारी घोषणा कर दी थी कि 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस मनाया जाएगा, तो कल उन्होंने इसका इस्तेमाल जो था वो नेहरू को डिस्क्रेडिट करने और कांग्रेस को डिस्क्रेडिट करने के लिए किया। उन्होंने ये एक वीडियो जारी किया, जो वीडियो ये कहता है कि विभाजन के लिए नेहरू और कांग्रेस जिम्मेदार थे। मैं सोचता हूँ थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि ये जिम्मेदार थे, तो अगर कांग्रेस और जो है नेहरू ना होते तो क्या होता? तो बीजेपी क्या कर रही थी? बीजेपी कह रही है कि कोई जो ऐसा व्यक्ति जो भारतीय संस्कृति की समझ नहीं रखता था, उसने इतनी जल्दी में फैसला कैसे कर दिया? तो जो समझ रखते थे वो तो 42 से जो था भारत की आज़ादी का ही विरोध कर रहे थे, तो आखिर तो इन्हीं को करना था जो भी फैसला लेना था। खैर, तो ये इसमें कोई नई चीज नहीं है। ये मुझे लगता है कि अब हमें इसकी आदत डाल लेनी चाहिए। नेहरू के बारे में मैं हमेशा कहता हूं कि नेहरू का दुर्भाग्य ये है कि नेहरू ने दो फेज देखे हैं। एक फेज में नेहरू की तारीफों के पुल बांधे जाते थे, समझ में नहीं आता था कि जो नेहरू की तारीफ कर रहे हैं वो दरअसल वास्तव में नेहरू की तारीफ कर रहे हैं या वो कांग्रेस की चमचागिरी कर रहे हैं, क्योंकि वो सरकार में है। और एक दूसरा दौर आया जब सरकार की चमचागिरी में नेहरू की आलोचना की जाने लग गई। हमारे एक बहुत बड़े पत्रकार लेखक हैं जिन्होंने नेहरू पर एक बहुत अच्छी किताब लिखी थी, और उसके बाद वो फिर बीजेपी में चले गए। अब वो कभी नेहरू पे बोलते ही नहीं है, बताते ही नहीं है कि भाई अब नेहरू पे आपके क्या विचार हैं, आपने पार्टी बदल ली, ऐसी पार्टी बदल ली जिसका जिसके लिए प्रातः निंदनीय जो है नाम है वो नेहरू ही है। लेकिन आप उस पार्टी में चले गए, आप नेहरू पे बोलते ही नहीं है। तो नेहरू जो है, मुझे लगता है कि इस पार्टी की, इस सरकार की सबसे बड़ी दिक्कत है, वो सबका जिक्र करेंगे, वो पटेल का जिक्र करेंगे, वो सुभाष चंद्र बोस का जिक्र करेंगे, सबका जिक्र करेंगे, लेकिन नेहरू का जिक्र नहीं करेंगे, क्योंकि नेहरू जो है भविष्य तो छोड़िए, उनके वर्तमान को भी खराब करने की क्षमता रखता है। ये उनकी असली प्रॉब्लम है। जी।
जी राय साहब, मैं आपके पास आऊंगा। आज मैं प्रधानमंत्री का भाषण सुन रहा था, mahatama gandhi की हत्या की साजिश में जो नाम आए